हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज के इस वीडियो के माध्यम से रेलवे में जो है आरपीएफ का जो है रिक्रूटमेंट निकला है। आज ही जो है एक्चुअली इसका जो पब्लिश किया गया है। तो एक्चुअली इसमें जो है 2000 जो है, जैसे आप सामने जो है आपको दिख रहा होगा, जैसे government of India ministry of railway procedure for recruitment of sub inspector and constable. Actually जो है Sub Inspector एसआई और Constable का जो है रिक्रूटमेंट निकला है और इसमें अच्छा खासा वैकेंसी है। जैसे यहाँ पे लिखा है the current round of recruitment is being done for filling of vacancy of 2000 in the rank of constable. Constable का जो है दो हज़ार और एसआई का जो है and vacancy of 250 in the rank of sub inspector in RPF RPSF, railway protection force and railway security force. The instruction of the uh, government of uh, government for introduction and uh, maintenance of post based roster shall be, इस तरीके का जो है मेंशन किया है सारा। जैसे टेन परसेंट इसमें वैकेंसी जो है रिजर्व रहेगा एक्स सर्विसमैन के लिए और फिफ्टीन परसेंट जो है आपको रिजर्व फॉर वोमेन के लिए रहेगा, लेडी के लिए। ये फिक्स है, पंद्रह परसेंट वोमेन के लिए और टेन परसेंट जो है आपका एक्स सर्विसमैन के लिए। इसके अलावा जैसे इसका जो है किस तरीके का रिक्रूटमेंट का जो प्रक्रिया होगा वो आपको बताया हुआ है। जैसे phase one, phase two, phase three में क्या होगा। फेज वन में जो है आपका एक्चुअली रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड जो आरआरबी है वो आपका सीबीटी एग्जामिनेशन कंडक्ट करेगी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। सेकंड में जो है आपका फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होगा और फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा। ये भी आरपीएफ कंडक्ट एक्चुअली ये सारा प्रोसेस करेगी। इसके अलावा जैसे तीसरा फेज में जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका होगा। इस तरीके का जो है इसका जो क्या-क्या सारा डिटेल जो है मेंशन किया गया है। इसके अलावा एग्जामिनेशन का क्या-क्या प्रक्रिया वगैरह, जैसे एलिजिबिलिटी ऑफ कैंडिडेट दिया हुआ, जैसे Sub Inspector के लिए जो जो है आपके पास ग्रेजुएट होना चाहिए, आपके पास ग्रेजुएट ग्रेजुएशन का डिग्री होना चाहिए, मिनिमम बीस साल और मैक्सिमम जो है पच्चीस साल के जो है वो एलिजिबल होंगे। Constable के लिए दसवीं पास हैं आप तो एलिजिबल होंगे, अठारह साल मिनिमम है और मैक्सिमम जो है पच्चीस साल, इस तरीके का। उसके बाद एज रिलैक्सेशन कितना कितना होगा वो दिया हुआ है, एस सी एस टी के लिए पाँच साल, ओ बी सी के लिए तीन साल और इस तरीके का मेंशन किया है। अनरिजर्व ई डब्ल्यू एस फाइव ईयर्स, इस तरीके का। Candidate who had ordinary been domicile in the UT of Jammu and Kashmir, जो जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख है उनके लिए कुछ स्पेशल इसमें एज रिलैक्सेशन है, तो आप देख सकते हैं इस तरीके का है। और जो है हाइट वगैरह फिजिकल मेजरमेंट कितना कितना चाहिए वो सब भी मेंशन किया है। आप जो है एडवर्टाइजमेंट रेफर करेंगे तो सारा डिटेल जो है आपको जानने को मिलेगा और जान सकते हैं इसका क्या क्या एग्जामिनेशन जो कंडक्ट करेगी क्या क्या पूछा जाएगा, सिलेबस वो भी है, जैसे जनरल अवेयरनेस होगा, अर्थमेटिक होगा और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग होगा, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद जो है आपका जो है Sub Inspector के लिए कितना मीटर दौड़ वगैरह जो करना पड़ता है वो सब मेंशन किया गया, वो आप देख सकते हैं इस तरीके का। उसके बाद आगे जब आगे बढ़ेंगे तो इसमें जैसे आपका जो है Constable का number of marks in written examination qualifying जो है इसमें कुछ फिक्स किया गया है। टोटल क्वेश्चन जैसे 120 रहेंगे तो क्वालिफाइंग जैसे अनरिजर्व ओबीसी के जो है 42 मार्क्स आपका लाना है और एस सी के लिए 36 इस तरीके का है। और इसके बाद जो है और आगे बढ़ेंगे तो सारा ये मेंशन किया गया है क्राइटेरिया वगैरह, तो इसको जो है खुद भी आप रेफ़र कर सकते हैं और सारा डिटेल आप जान सकते हैं, आप एलिजिबल हैं या नहीं हैं, इस जो भी है। तो लेकिन अच्छा खासा ये न्यूज़ है। और आगे भी जो है assistant loco pilot, loco pilot technician, JE, SSC वगैरह का जो है हाल फिलहाल में ही जल्द ही रिक्रूटमेंट निकलेगी। आशा करते हैं इस वीडियो के माध्यम से आरपीएफ और एसआई का वैकेंसी से रिलेटेड डिटेल आज के इस वीडियो में आपको समझ में आया होगा। अगर आपको चैनल अच्छा लगता है जरूर लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। धन्यवाद।